दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा एक बार फिर आपके बीच में। यूं तो राजनीति में ग्रहण लगते आए हैं और आपस में विरोध और समर्थन के स्वर उभरते रहे हैं। यही हिंदुस्तान की राजनीति की पहचान रही है। जितनी बड़ी पार्टी उतने बड़े विद्रोही नेता। अब आप बोल रहे होंगे मैं किस बारे में बात कर रहा हूं, क्योंकि मैं बात कर रहा हूं कि कल जो आने वाले चुनाव परिणाम होंगे वो भारतीय जनता पार्टी की नीति तय करने वाले हैं। क्योंकि यहां भारतीय जनता पार्टी के अंदर अंदर की खबर है अपुष्ट सूत्रों के द्वारा कि यहां कुछ बड़ा हंगामा होने वाला है सारे राज्यों के चुनावों के परिणाम आने के बाद। उसी लिए यहां पर फील्डिंग शुरू हो गई है। उधर योगी के खिलाफ उत्तर प्रदेश में फील्डिंग शुरू हो गई है और इधर शिवराज सिंह के खिलाफ फील्डिंग शुरू हो गई है। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? योगी का प्रभाव अपना अलग है, अपने एक अलग वोट बैंक पर वो टिके हुए हैं। उनके खिलाफ अधिकारियों और विधायकों की साजिश है, जिसकी वजह से कुछ अधिकारी जो है योगी को सपोर्ट नहीं कर रहे, जिसकी वजह से उत्तर प्रदेश में भयानक हालात देखने को मिल रहे हैं। नौकरशाही पर तंज हो रहे हैं। तीन विधायक भारतीय जनता पार्टी के कोरोना के काल का ग्रास बन चुके हैं। यही वो सियासत हो रही है, यही वो सियासत है जिसको योगी जी समझ में नहीं ला पाएंगे अपनी, क्योंकि उनको अंधेरे में रखा जा रहा है। इसी तरह shivraj singh chauhan, shivraj singh chauhan पर हमला बोला गया एक बीजेपी के गुट के द्वारा। Social media Facebook पोस्ट पर उनका इस्तीफा मांगने की तैयारी हो गई। एक लेटर भी लिखा गया, shivraj singh chauhan को हटाने की मांग की गई। सब कुछ प्लानिंग तरीके से चल रहा है। कैलाश विजयवर्गीय या बीडी शर्मा को मुख्यमंत्री बनाने की मांग की गई। आने वाले टाइम में इंतजार कीजिए, नतीजे आने दीजिए। यहां बहुत कुछ ऐसा होने वाला है कि अगर इन दोनों नेताओं के खिलाफ, योगी और shivraj singh chauhan के खिलाफ अगर कुछ इस तरह की हरकतें होती हैं तो समझिएगा कि भारतीय जनता पार्टी में तूफान आना मतलब निश्चित है, क्योंकि यहां दो सत्ता टकरा रही हैं। एक shivraj singh chauhan की, जिन पर आरोप लगाए गए कि अब मामा कहलाना पसंद करते हैं, वो सब कुछ बोला गया जो कांग्रेस के लीडर्स नहीं बोल सकते, उनके नेताओं ने उन्होंने उनको बोला shivraj singh chauhan को। shivraj singh chauhan को मजबूर कर दिया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा वैक्सीन ना पहुंचा करके। shivraj singh chauhan वैक्सीनेशन शुरू करना चाहते थे लेकिन नहीं कर पाए, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी की जिम्मेदारी थी, केंद्रीय जो प्रधानमंत्री हैं और केंद्रीय नेतृत्व है उसकी जिम्मेदारी थी कि वो वैक्सीनेशन भिजवाता, लेकिन उसकी जगह दोष दिया जा रहा है shivraj singh chauhan को। अब जो है प्रधानमंत्री मोदी जी को कोई भी दोष नहीं दिया जा रहा कोरोना में फेल होने का। सारे राज्य, राज्यों के मुख्यमंत्रियों को दोष दिया जा रहा है कि आप फेल हो गए। तो दोस्तों, है ना अजीब बात। इसी तरह से आने वाले टाइम में योगी जी को भी दोष दिया जाने वाला है, क्योंकि योगी जी के खिलाफ काफ़ी बड़ी लॉबिंग हो गई है, ऐसे अपुष्ट सूत्र बता रहे हैं। लेकिन कुछ चीज़ें तो सही होंगी। अगर अफवाहें उड़ी हैं, कहते हैं ना, जहां धुआं लगा होगा, जहां धुआं उठता है वहां आग तो थोड़ी सी लगी होगी। तो कुछ ऐसा ही भारतीय जनता पार्टी का हाल है। राजस्थान का हाल आप देख चुके हैं, वसुंधरा राजे सिंधिया को साइड ट्रैक कर दिया गया है भारतीय जनता पार्टी के अंदर। उसी तरह से शिवराज सिंह की जगह अब कैलाश विजयवर्गीय, बी डी शर्मा को लाया जा सकता है। एक अनुमान है, कोई पक्की खबर नहीं है, एक अनुमान है, एक राजनीतिक विश्लेषण है। और योगी की जगह लाया जा सकता है अपने मौर्य साहब को, क्योंकि मौर्य साहब ने भी लॉबिंग कर रखी है योगी जी के खिलाफ। क्योंकि जो विधायक मरे, जिनका योगी जी ध्यान नहीं रख पाए, उस पर काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा चल रहा है। मीडिया में भी योगी जी के खिलाफ हल्ला चल रहा है, उत्तर प्रदेश की खबरें दिखाई जा रही हैं, अ, शिवराज सिंह के खिलाफ खबरें दिखाई जा रही हैं। जिस तरह से, अ, उद्धव ठाकरे की खबरें दिखाई जाती हैं, उसी तरह से इन दोनों मुख्यमंत्रियों को टारगेट किया जा रहा है। यहाँ प्रधानमंत्री मोदी जी कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं दिखते, ना अपने मोटा भाई दिखते हैं। मोटा भाई का बेटा जो है आईपीएल में मस्त है, उससे पहले मोटा भाई जो थे कुंभ में मस्त थे। लोग मरे मर जाएं उनकी बला से, लेकिन सियासत का खेल बड़ा अजीब होता है। ये सियासत कब इंसान का जहन बदल दे और तहजीब भी बदल दे, कहने का लहजा भी बदल दे, इसको हम नहीं कह सकते, क्योंकि आने वाले टाइम में कोरोना ने सियासत को भी प्रभावित किया है। जहां एक तरफ shivraj singh chauhan एक संवेदनशील व्यक्ति की तरह भीख मांग रहे हैं अपनी सरकार से वैक्सीन के लिए, वैसे ही हाल अरविंद केजरीवाल के भी हैं। अरविंद केजरीवाल बोलते हैं मेरे यहाँ बहुत कमी है, योगी जी बोलते हैं मेरे यहाँ कोई कमी नहीं है, सब कुछ है, लेकिन वहाँ बहुत बड़े कांड हो जाते हैं। तो यहाँ समझने वाली बात यह है कि योगी जी इतना डरते क्यों हैं प्रधानमंत्री मोदी से? क्योंकि जो मोदी बोले वो सही, और मरती हुई जनता की लाश पर राजनीति करना सही। सिलेंडरों की सप्लाई नहीं हो पा रही, ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं मिल रहे, लोगों ने अपने खरीद लिए ऑक्सीजन सिलेंडर्स। कोरोना महाकाल में ऐसी भी सियासत की क्या मजबूरी कि shivraj singh chauhan को मध्य प्रदेश में निशाना बनाया जा रहा है और कैलाश विजयवर्गीय को और बी डी शर्मा में से एक को मुख्यमंत्री का नया चेहरा प्रस्तुत करने की तैयारी की जा रही है।
नाकामयाबियां shivraj singh chauhan की बताई जा रही हैं, जबकि नाकामयाबियां जो हैं प्रधानमंत्री मोदी जी की बताई जानी चाहिए। इसका मतलब साफ हो गया कि टीकरा जो है बीजेपी नेताओं के ऊपर ही पड़ेगा। प्रधानमंत्री मोदी जी जो है शाश्वत सत्य लेकर के जीते रहेंगे। आज एक Social media पर मैं फोटो देख रहा था बंगाल चुनाव प्रचार का, जिसमें मोदी जी की फोटो हटा करके जेपी नड्डा की डाल दी गई। Social media पर लोग बोलने लगे, इसका मतलब बंगाल में पत्ता साफ बीजेपी का होने वाला है, इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी की तस्वीर हटा करके जेपी नड्डा की वहां पर फोटो डाल दी गई। अब दोस्तों आप समझिए कि किस तरह से बीजेपी अपने नेताओं को साइड ट्रैक कर रही है, नए नेताओं को लाकर के ये साबित कर देना चाहती है कि जो हमारा पहला नेता था वो बेकार था, जबकि नाकामयाबी पूरी तरह से प्रधानमंत्री मोदी की है। प्रधानमंत्री मोदी जी की समझ में नहीं आया कब दूसरों को सहायता देता हुआ दानवीर भारत कब भिखारी बन गया, ये समझ में ही नहीं आया। और सब लोगों ने मानवीयता के आधार पर मदद की हिंदुस्तान की, तो उन मुल्कों का शुक्रिया अदा किया जाना चाहिए, ना कि गालियां दी जानी चाहिए। लेकिन गालियां दी गईं, मीडिया के द्वारा भी दी गईं, इनके लोगों के द्वारा भी दी गईं। तो दोस्तों पापी कौन कौन है डिफॉल्टर? प्रधानमंत्री मोदी या shivraj singh chauhan या योगी? जिस तरह उत्तराखंड के मुख्यमंत्री को बदला गया, उसी तरह से अगली बारी इन दोनों मुख्यमंत्रियों की होगी। मेरी भविष्यवाणी है, आशंका है, एक राजनीतिक विश्लेषण है। इंतजार कीजिए चुनाव परिणामों का। बंगाल में चुनाव परिणामों पर बहुत कुछ निर्भर करता है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर बहुत कुछ बदल जाए। हो सकता है भारतीय जनता पार्टी में विद्रोह भी हो जाए। चलिए इसी राजनीतिक विश्लेषण के साथ आपके बीच फिर से आऊंगा चर्चा लेकर के। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।